फ्रेंड स्वागत आपको मारे सीट्यूब चैनल डिजिटेक्स एलेस में फ्रेंड जैसा कि आपको मालूम होगा कि राशन कार्ड की EKYC जो है स्टार्ट हो जुकी है तो आपको भी अपनी EKYC कराना बहुत ही जरूरी है अगर आप राशन कार्ड की EKYC नहीं कराते हैं तो आपके राशन कार्ड से आपका नाम कट जाएगा याने की हटा दिया जाएगा फिर आप दुबारा से नाम को एड भी नहीं कर सकते हैं तो friends, सबसे पहले आपको चेक करना होगा कि आप के राशन कार्ड में आपकी क्याइसी जरूरी है की नहीं है? अगर आपके वहाँ पे KYC नहीं हुई रहेगी तब आप अपने रासन डिलेंगे पास जा करके वहाँ पे KYC करा लेंगे और फिर अगर आपके इस्टेट में eKYC करने का ओनलाइन पोर्टल होगा तो आप खुद से कर सकते हैं पहले हम आपको दिखाएंगे कि आप किस तरह से चेक करेंगे और कि आपकी KYC जरूरी है कि नहीं है और उसके बाद आप उसकी KYC कम्पलीट करा लीजिएगा तो फ्रेंड आपको मालूम होगा कि गुवर्मेंट की तरब से रासन का जो मेरा रासन एप था उसको जो है उसका नया वर्जन आया है जिसका नाम है मेरा रासन 2.0 अब उसमें आपको जो है धेरो सारी सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी जो काम आप पहले खुद नहीं कर पाते थे अब आप उन कामों को उस एपलिकेशन के जरीए कर सकते हैं जैसे कि आपना राया रासन कार्ट डाउनलोड कर सकते हैं उसमें आप चेक कर सकते हैं कि आपके क्यवाईसी हुई है कि नहीं हुई है जो कि अभी हम आपको करके दिखाएंगे और उसमें आप किसी भी family member को अपने रासन कार्ट से delete भी कर सकते हैं और अपने रासन कार्ट में किसी family member को add भी कर सकते हैं इस सब काम जो है आप उस application के माधियम से कर सकते हैं तो चलिए हम आपको step by step दिखाते हैं कि उस application में आप किस तरह से चेक करेंगे कि आपकी क्वाइसी complete होई है कि नहीं होई है अगर आपको अपना रासन कार्ड डाउनलोड करना तो उस पर मैंने complete वीडियो बना दिया है तो आप ए थमनेल देख सकते हैं इसका link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा आप उस वीडियो के देख करके उस app में किस तरह से account create करना और किस तरह से अपना रासन कार्ड डाउनलोड करना मैंने complete जनकारी दे होई है तो चलिए हम आपको mobile screen पी लेके चलते हैं और आपको step by step दिखाते हैं print जैसे कि आप mobile screen देख सकते हैं अब देखे सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टूर में आ जाना है गूगल प्ले स्टूर में आने के बाद आपको मेरा रासन एप सर्च करना है तो आपके सामने मेरा रासन 2.0 की नाम से अप्ले किसन आएगा आप इसको install कर लेंगे अब तो हम याप अपना account बना लिए इसमें login कर लिए तो हमारे सामन डारेट पिन मांगेगा इसमें login करनेगा तो आप में जब आप इस पर open करेंगे first time तो आप मारी ये वीडियों देख लेना उसमें basic सा है आपको कुछ करना नहीं है बस आप beneficiary वालेप select करेंगे अपना आधा भी हो जाता है इस पर भी बहुत सारा traffic आ रहा है क्योंकि इसमें अलग-अलग services भी add की गई है तो यहाँ पर आप जब इसमें login करेंगे तो OTP डालेंगे login हो जाएगा pin create करना हो तो pin create कर लेना और आप यह बारी वीडियों हमारी देख सकते हैं जिसमें हमने रासन कार्ट को इस तरह से हमारा रासन काड़ उपर सो कर रहा है उपर front side अगर हम इस पर टेप करेंगे तो हमारा यहाँ पर back side आ जाएगा इस तरह से आप ट्रेक कर लेंगे अब आपका रासन काड अगर आपको download करना तो आप यहाँ पर देखिए एक arrow बनाया चोटा साँ आप सिंपली इ आपका रासन कार्ड आपके सामने डाउनलोड हो करके आ जाएगा फ्रंट साइड बैक साइड यहां पर फोटो का ऑप्षन भी बनाए गया है तो आप चाहिए तो यहां पर फोटो भी अपना एड कर सकते बने मुखिया का यहां पर सिगनेचर मांगा जारा सिगनेचर भी आप इस तरह सबना रासन कार्ड डाउनलोड करेंगे और हमारा ड्राइब मुपान हम इस पर क्लिक करके डाउनलोड पर क्लिक करेंगे हमारा रासन कार्ड डाउनलोड हो जाएगा अभी हमें चेक करना था कि क्या वाइस हुई है कि नहीं हुई है या करानी है कि नहीं करानी तो उसके लिए आप क्या करेंगे यहां पर सबसे पहले तो होमपेस पर आने गाद आपको मैंने इस फैमिली डिटेल यहां पर देख सकते हैं इस तरह से मैंने इस फैमिली डिटेल आपको सिंप्ली इस पर क्लिक कर देना है आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे आप देख सकते है आपके सामने आपके सभी family member की detail आ गई है सामने इसमें से friend देखिए जिस भी family member के सामने यहाँ पर देखिए आधार KYC लिखा है आप यहाँ पर मैं आपको highlight करके दिखाता हूँ ए रहा ए रहा और इसी तरह से ए रहा ए रहा तो जहाँ पर अधार KYC लिखावा KYC लिखावा आपका not verified है अगर red color से है friend तो आपका KYC complete नहीं हुई है हम आपको इपर उस पर tap करके दिखाएंगे कि आपको कौन सा option उसमें आता है सबसे पले हम आप दिखिए उपर का जो लिखा है मैं इस पर not verified है इस पर मैं click कर दूँगा अब हमें चेक करना है कि हमारी KYC होई है यहां पर not verified लिखाया अगर हम यहां पर not verified पर click करेंगे तो हमारे साने एक option आ गया यूर अधार KYC is pending please visit your nearest FPS for complete अधार KYC अब आपको अधार की KYC कराने के लिए आपको अपने राशन डिलर के पास जाना होगा आपको अपने फिंगर लगाएं गया तो आपकी KYC complete हो जाएगी तो अगर आपको सामने not verified का option आपको बस समझ लेना है कि आपकी KYC complete नहीं होई है आपको अपने राशन डिलर के पास जाके अपने KYC को complete करा लेनी है और इस application में जो भी detail दी गई है जो जो services नई एड होई है उन पर मैं next video लाता रहा हूँगा तो अगर आपका इसमें कुछ question है कोई doubt ताप मुझे के वेंड़ाक्स में पोच सकते हैं सो मिलते हैं किसी next video में तब तक के लिए जैहिं